नमस्कार दोस्तों, welcome to Dseducation. स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल dseducation में। मैं हूं दिनेश साहू और दोस्तों हम अध्ययन कर रहे हैं worldgeography का या फिर विश्व के भूगोल का। तो दोस्तों आज हम worldgeography की इस सीरीज़ में हम पढ़ेंगे अक्षांश रेखाओं के बारे में, ठीक है, जिन्हें हम latitude भी बोलते हैं, ठीक है। आपने सुना होगा अक्षांश रेखाएं और देशांतर रेखाएं, ठीक है। तो हम डिटेल में चर्चा करेंगे आखिर ये होती हैं क्या हैं, होती क्या हैं ये रेखाएँ, इसके अलावा इनका क्या यूज़ है, ठीक है, और ये क्यों खींचे गई हैं हमारे ग्लोब पर। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक ग्लोब बना लेते हैं, है ना, छोटा सा, इस प्रकार से, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा ग्लोब है, ठीक है। इसके बीचों बीच में एक रेखा खींच रहा हूँ, ठीक है, जीरो डिग्री। तो इसे बोलते हैं हम दोस्तों, जो हमारी पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है, इसे बोलते हैं हम इक्वेटर या फिर भूमध्य रेखा, ठीक है, भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा भी बोलते हैं, विषुवत रेखा भी बोलते हैं, है ना, विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा, ठीक है, इंग्लिश में बोलते हैं इक्वेटर, ठीक है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, ये पृथ्वी का ये इक्वेटर हो गई और ये हमारी पृथ्वी दो बराबर भागों में हो गई, ठीक है। तो ऊपर वाला जो भाग है इसे बोलेंगे हम उत्तरी गोलार्ध, ठीक है, और जो ये दक्षिण वाला हो गया, ठीक है, ये वाला पोर्शन, इसे बोलेंगे हम दक्षिणी गोलार्ध, दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है दोस्तों। ये हो गया हमारा उत्तरी ध्रुव, ये हो गया दक्षिणी ध्रुव, तो ये हो जाएगा उत्तरी ध्रुव, ठीक है, और ये हो जाएगा दक्षिणी ध्रुव, ठीक है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। अब दोस्तों यदि हम विषुवत रेखा से उत्तर या दक्षिण दिशा में, ठीक है, इसी के समांतर, ठीक है, पृथ्वी के केंद्र से, ठीक है, जैसे मान लीजिए पृथ्वी का केंद्र है, ठीक है, विषुवत रेखा पर, ठीक है, और यहाँ से हमने एक डिग्री का एक डिग्री का कोण बनाया, ठीक है, इस प्रकार से ये एक डिग्री का, ठीक है, और इस साइड भी एक डिग्री का कोण बनाया इस प्रकार से, ठीक है, और इन दोनों को मिला दिया, ठीक है, तो ये एक डिग्री वाली एक रेखा बन गई, ठीक है। इसी प्रकार से हम बनाते जाएंगे, ठीक है, पैरेलल एक दूसरे के, ठीक है, इसी प्रकार से नीचे भी बना देंगे हम, ठीक है। तो इन्हीं रेखाओं को दोस्तों हम अक्षांश रेखाएं बोलते हैं, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी, ठीक है, विषुवत रेखा के, विषुवत रेखा के उत्तर व दक्षिण में, ठीक है, पृथ्वी के केंद्र से, पृथ्वी के केंद्र से कोणीय दूरी को अक्षांश रेखाएं कहते हैं। बात समझ में आ गई? विषुवत रेखा या फिर भूमध्य रेखा के उत्तर व दक्षिण में, ठीक है, भूमध्य रेखा के उत्तर व दक्षिण में पृथ्वी के केंद्र से, ठीक है, पृथ्वी के केंद्र से हमने एक कोण बनाया एक डिग्री का, ठीक है, पृथ्वी के केंद्र से कोणीय दूरी को हम अक्षांश रेखाएं बोलते हैं, ठीक है, पृथ्वी के केंद्र से कोणीय दूरी को अक्षांश रेखाएं बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो दोस्तों अक्षांश रेखाएं हैं, ठीक है, ये काल्पनिक रेखाएं हैं, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। दूसरा पॉइंट हो जाएगा कि ये जो रेखाएं हैं ये काल्पनिक हैं, ये रेखाएं सही में नहीं खींची गई हैं कि पृथ्वी चूंकि इतनी बड़ी है इसमें सही में खींच दी गई हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये ग्लोब पर काल्पनिक रेखाएं हैं, ठीक है, ऐसा मान लिया गया है कि ये रेखाएं खींची गई हैं, ठीक है। तो ये काल्पनिक रेखाएं हैं और क्षैतिज हैं, कैसी हैं? क्षैतिज, ठीक है। ये ले, लेटी हुई जो रेखाएं इन्हें कैसी रेखाएं बोला जाता है? क्षैतिज रेखाएं, ठीक है, क्षैतिज रेखाएं। तो ये रेखाएं काल्पनिक हैं और क्षैतिज हैं और एक दूसरे के समांतर हैं, समानांतर हैं, ठीक है। समानांतर मतलब बराबर दूरी के एक दूसरे के पैरेलल स्थित हैं ये, ठीक है, तो एक दूसरे के समानांतर हैं ये, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा इनके बीच की दूरी कितनी होती है दोस्तों? तो इनके बीच की दूरी होती है 111 किलोमीटर, ठीक है। दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी 111 किलोमीटर होती है। एक पॉइंट ये हो गया, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि हमारे ग्लोब पर आखिर कितनी रेखाएं हैं, ठीक है। तो देखिए ये इक्वेटर है, ठीक है, इसके अलावा इसके ऊपर हम 90 रेखाएं खींच सकते हैं, ठीक है, और इक्वेटर के नीचे भी 90 रेखाएं खींच सकते हैं, ठीक है। ये 90 डिग्री है यहाँ से, तो यहाँ पर 90 और यहाँ पर 90, ठीक है, तो ये कितनी हो गई 180, है ना, 180 ये हो गई, ठीक है। इसके अलावा एक इक्वेटर हो गई तो प्लस वन हो गया, तो कितनी हो गई 181, ठीक है। तो कितनी दोस्तों अक्षांश हो गए? 181 अक्षांश हो गए, 181 अक्षांश हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात और आपको समझना है कि देखिए जो यहाँ पे 90 डिग्री में, ठीक है, यहाँ पर जो अक्षांश बनेंगे, ठीक है, यहाँ पर कोई रेखा नहीं होगी दोस्तों, यहाँ पर सिर्फ एक पॉइंट रखा जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर रेखा खींचने की जगह ही नहीं मिलेगी, ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ एक पॉइंट बनेगा, ठीक है। तो ये इन्हें हम बोलेंगे अक्षांश, ठीक है। तो इसमें से आप दो माइनस कर दीजिए तो कितना हो गया 179। अभी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है।
तो देखिए सबसे पहले सबसे पहली बात तो यदि एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ गया कि ए, हमारे ए, जो अक्षांश रेखाओं की संख्या है वो कितनी है, ठीक है, वो ऑप्शन पर भी डिपेंड करता है, ठीक है। कभी अक्षांश रेखाओं की संख्या पूछ ली जाए तो 189 179 यदि ऑप्शन में तो 179 आप लगाएंगे, ठीक है। यदि पूछ लिया जाए अक्षांशों की संख्या कितनी है तो 181, ठीक है, क्योंकि जो ये उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव है इसे हम रेखा या फिर वृत्त में काउंट नहीं करेंगे, ठीक है, ये सिर्फ एक पॉइंट है इसलिए हम इन्हें अक्षांश बोलेंगे। तो अक्षांशों की संख्या 181 हो जाएगी और अक्षांश रेखाओं या फिर अक्षांश वृत्त की संख्या कितनी हो जाएगी, 179, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको याद रखना है सारे आंकड़े, ठीक है, 181, 179, ठीक है। इसमें एक भूमध्य रेखा है और इसमें से यदि दो आप उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव घटा देंगे तो 179, ठीक है, ये अक्षांशों अक्षांश रेखाओं की संख्या हो जाएंगी, ठीक है। तो ये आपको सारे आंकड़े याद रखना है, 181, 179, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों कुछ खास रेखाएं भी होती हैं, ठीक है, अक्षांशों में, तो वो एक बार हम और देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं एक और ग्लोब बना रहा हूँ, ठीक है, ठीक है। तो ये हो गई भूमध्य रेखा, ये हो गई जीरो डिग्री भूमध्य रेखा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, ठीक है, और नीचे साउथ में साढ़े तेईस डिग्री साउथ, ठीक है। तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में इसे बोलते हैं हम कर्क रेखा, ठीक है, और साढ़े तेईस डिग्री साउथ में इसे हम बोलते हैं मकर रेखा, मकर रेखा, ठीक है। इसके अलावा हम और ऊपर जाएंगे दोस्तों, ठीक है, तो यहाँ हमें एक मिलेगी साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ, और यहाँ नीचे हम जाएंगे तो यहाँ मिलेगी साढ़े छियासठ डिग्री साउथ, ठीक है। इसे हम बोलेंगे आर्कटिक, आर्कटिक रेखा या फिर आर्कटिक वृत्त भी बोलते हैं, और इसे हम बोलेंगे अंटार्कटिक, अंटार्कटिक रेखा या फिर अंटार्कटिक वृत्त, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर 90 डिग्री, ठीक है, और ये 90 डिग्री साउथ, ठीक है, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। इसके अलावा ये कौन सी हो गई हमारी भूमध्य रेखा इक्वेटर 0 डिग्री, ठीक है दोस्तों। तो ये कुछ खास रेखाएं खींची गई हैं, जो कुछ खास अक्षांश रेखाएं हैं हमारे ग्लोब पर। अब ये क्यों खास है हम थोड़ा चर्चा करेंगे, ठीक है। अब देखिए जो कर्क रेखा और मकर रेखा है, ये वाला एरिया पूरा, ठीक है, भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा, ठीक है, मतलब साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ, ठीक है। अब इन्हें कर्क रेखा और मकर रेखा क्यों बनाया गया? वो 20 पे भी बना सकते थे, 10 पे भी बना सकते थे, 50 पे भी बना सकते थे, साढ़े तेईस पे ही क्यों बनाया गया, ठीक है। तो कुछ इसकी खास वजह थी, ठीक है दोस्तों। देखिए जो ये वाला जोन है, ठीक है, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में, ठीक है, तो साल में पूरे वर्ष में एक बार पूरे वर्ष में एक बार इस जो ये पूरा बीच का एरिया है, ठीक है, ये इस, इसका कोई ना कोई स्थान वर्ष में एक बार, ठीक है, यहाँ पर जो सूर्य होता है, सन होता है, ठीक है, किरणें लंबवत पड़ती हैं। मैंने क्या बोला कि जो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का जो स्थान है, ठीक है, तो वर्ष में एक बार ऐसा हमेशा होता है कि सूर्य की किरणें यहाँ पर लंबवत पड़ती हैं, ठीक है। यही कारण है दोस्तों कि ये जो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच वाला स्थान है, ये पूरी पृथ्वी पर या फिर पूरे ग्लोब पर सबसे ज़्यादा टेम्परेचर, सर्वाधिक सर्वाधिक ताप, ठीक है, सर्वाधिक ताप या फिर टेम्परेचर ग्रहण करता है, ठीक है। पूरी पृथ्वी में यदि हम देखें कि सबसे ज़्यादा ताप या फिर धूप कहाँ पड़ती है तो यही वाला स्थान है, ठीक है, ये वाला कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य। क्यों? क्योंकि वर्ष में कभी ना कभी एक बार इस पूरे स्थान में, ठीक है, सूर्य लंबवत, सूर्य की किरणें इस स्थान पर लंबवत पड़ती हैं, ठीक है। इसे कौन सा जोन कहा जाता है दोस्तों? तो उष्णकटिबंधीय जोन बोला जाता है, या फिर यहाँ बीच में मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, इसे टोराइड, टोराइड जोन या फिर उष्णकटिबंधीय, उष्ण, ठीक है, उष्णकटिबंधीय जोन बोला जाता है, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का जो स्थान है, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा टेम्परेचर प्राप्त करता है, ठीक है। क्यों करता है? क्योंकि पूरे वर्ष में कभी ना कभी इस स्थान में, इस स्थान के बीच में, मतलब पूरा ये जो स्थान है, ठीक है, कभी ना कभी यहाँ पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं और सबसे ज़्यादा टेम्परेचर प्राप्त करता है, ठीक है। इसके बाद बात हुई दोस्तों ये वाला एरिया, ठीक है, जो कर्क रेखा और आर्कटिक वृत्त के बीच वाला है, ठीक है। इसके अलावा मकर रेखा और अंटार्कटिक वृत्त के बीच वाला एरिया ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों सूर्य की किरणें वर्ष में कभी भी लंबवत नहीं पड़ती हैं, ठीक है। तो एक बार पहले मैं यहाँ पे पॉइंट लिख देता हूँ कि जो हमने कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच वाला पढ़ा है ना, इसे बोला जाता है उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, है ना, उष्ण कटिबंधीय जोन या फिर क्षेत्र, ठीक है, या फिर इंग्लिश में क्या बोला जाता है, टोराइड जोन, टोराइड जोन, ठीक है। तो इसकी खासियत क्या है, सबसे पहले तो साढ़े तेईस डिग्री आप ऐसा लिख लीजिए, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साढ़े तेईस डिग्री साउथ के मध्य में है, ठीक है। इसके अलावा सबसे ज़्यादा तापमान, सब सर्वाधिक, ऐसे लिखिए सर्वाधिक तापमान ग्रहण करता है ये क्षेत्र, सर्वाधिक तापमान ग्रहण करता है। वर्ष में सूर्य, ठीक है, वर्ष में सूर्य फिर जो सनलाइट होती है कभी ना कभी यहाँ पर लंबवत पड़ती है। लंबवत मतलब सर के ऊपर बिल्कुल सीधी सूर्य की किरणें यहाँ पर पड़ती हैं, ठीक है। तो ये इसकी खासियत हो गई। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र होता है जो तेईस डिग्री नॉर्थ से तेईस डिग्री साउथ के बीच, ठीक है, उष्णकटिबंधीय। तो इसकी कुछ खासियत है, सबसे ज़्यादा तापमान ग्रहण करता है। उसके बाद ये पहला हो गया उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, ठीक है। दूसरा हो जाएगा दोस्तों जो आर ये कर्क रेखा आर्कटिक और मकर रेखा अंटार्कटिक के बीच ये वाला स्थान है, ठीक है। मैंने यह खड़ी लाइन यहाँ पर बनाई हुई है, ठीक है। इसे क्या बोला जाता है, इसे इंग्लिश में बोला जाता है टेम्परेट जोन, है ना। ऊपर मैं इंग्लिश में लिख रहा हूँ, नीचे हिंदी में लिख दूंगा। इसे बोला जाता है टेम्परेट जोन, ठीक है। हिंदी में क्या बोलेंगे, हिंदी में बोलेंगे दोस्तों शीतोष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय, ठीक है, शीतोष्ण कटिबंधीय। तो दूसरा हो जाएगा शीतोष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय, ठीक है दोस्तों। तो शीतोष्ण कटिबंधीय कहाँ कहाँ के बीच में हो गया, कर्क रेखा आर्कटिक और मकर रेखा अंटार्कटिक, मतलब साढ़े तेईस डिग्री से छियासठ के बीच में और साढ़े तेईस डिग्री साउथ से साढ़े छियासठ डिग्री साउथ के बीच में, ठीक है। शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र या फिर टेम्परेट जोन, ठीक है, इंग्लिश में इसको बोलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो ये वाला एरिया है, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री, मैं सीधे लिख रहा हूँ, साउथ नॉर्थ दोनों नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, सिर्फ साढ़े छियासठ डिग्री, आप अब ये साउथ और नॉर्थ दोनों समझ जाइए, ठीक है। इसके बीच का जो क्षेत्र रहता है दोस्तों, यहाँ पर सूर्य की किरण जो होती हैं, सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं, ठीक है। यहाँ पर सूर्य की किरणें दोस्तों अक्सर उतना टेम्परेचर प्राप्त नहीं करता ये वाला एरिया जितना कि ये हमने कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच वाला जो ये हमने टोराइड या फिर उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, यहाँ पर जितनी सूर्यताप पड़ता है उतना यहाँ पर नहीं पड़ता, ठीक है। इसलिए यहाँ पर सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं और उतना तापमान ग्रहण नहीं करता। इसी कारण दोस्तों ये वाला क्षेत्र है, यहाँ पर उतनी ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ती है, ठीक है, थोड़ी बहुत गर्मी पड़ती है, बहुत ज़्यादा गर्मी या फिर तापमान यहाँ पर नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये हो गया शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र, ठीक है। फिर इसके बाद अगला हो गया दोस्तों जो ये वाला क्षेत्र बचा, ठीक है, ये वाला, ठीक है, इसे क्या बोला जाता है, इसे बोला जाता है शीत कटिबंधीय, है ना, शीत कटिबंधीय क्षेत्र, ठीक है। इंग्लिश में इसको हम बोलेंगे फ्रिजिड जोन, फ्रिजिड जोन, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों और ज़्यादा सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं और बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रकाश आ नहीं पाता है, ठीक है, इस वाले क्षेत्र में, तो इस यहाँ का टेम्परेचर और कम होता है, ठीक है। और जो ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल है तो हमेशा बर्फ से ढका रहता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर छः महीने के दिन और रात होती हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया और हम बाद में और डिटेल में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो क्या क्या हमने पढ़ लिया एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है।
सबसे पहले तो मैंने बताया आपको अक्षांश रेखाएं होती क्या हैं, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि विषुवत रेखा या फिर भूमध्य रेखा के उत्तर और दक्षिण में पृथ्वी के केंद्र से कोणीय दूरी जो होती है वही हम अक्षांश और देशांतर रेखा इनको हम बोलते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये काल्पनिक रेखाएं हैं, क्षैतिज हैं और एक दूसरे के समानांतर। समानांतर मतलब इनको हम समानांतर रेखाएं बोलते हैं, ठीक है। इनके बीच की दूरी कितनी है, 111 किलोमीटर, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा कुछ मुख्य रेखाएं, कर्क रेखा है, मकर रेखा है, ये साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ और साउथ में खींची गई हैं। इसके अलावा आर्कटिक और अंटार्कटिक हैं, साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ और साउथ में खींची गई। इसके अलावा 90 डिग्री नॉर्थ 90 डिग्री साउथ, ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल हैं, ठीक है दोस्तों। इनकी कुछ मैंने खासियत भी बताई कि जो टोराइड जोन या फिर उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ साउथ के बीच वाला, ये सबसे ज़्यादा टेम्परेचर प्राप्त करता है, ठीक है, पूरी पृथ्वी पर। इसके अलावा जो आर्कटिक और अंटार्कटिक या फिर साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ वाला एरिया है, ठीक है, ये यहाँ पर सूर्य की किरणें कभी भी सीधी नहीं पड़ती हैं लंबवत, ठीक है, तिरछी पड़ती हैं, इसलिए ये थोड़ा कम टेम्परेचर प्राप्त करता है, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे जो हमारे <clears throat> साढ़े छियासठ के बाद नाइन्टी वाला क्षेत्र है, ठीक है, इसे बोला जाता है शीत कटिबंधी या फिर फ्रिजिड जोन, ठीक है। यहाँ पर सूर्य की किरणें किरणों को और ज़्यादा ट्रेवल करना पड़ता है और दूरी तय करनी पड़ती है, तो और ज़्यादा तिरछी यहाँ पर किरणें पड़ती हैं और यहाँ पर और ज़्यादा ठंड होती है या फिर टेम्परेचर कम प्राप्त करती हैं, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा कुछ और पॉइंट हम देखते हैं दोस्तों, है ना। इसके अलावा दोस्तों जो अक्षांश रेखाओं के बीच का जो स्थान होता है इसे हम जोन बोलते हैं, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है। जो ये दो अक्षांश रेखाएं इनके बीच का जो स्थान होता है ये, इसको हम क्या बोलते हैं, जोन, ठीक है, जोन, ठीक है, जोन बोला जाता है, तो ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा एक पॉइंट और है दोस्तों, यदि आप भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर चढ़े चलेंगे तो तापमान में कमी आती है, ठीक है। आपने देखा कि सबसे ज़्यादा तापमान कौन सा, टेम्परेचर कौन सा एरिया पा, पाता है, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में, ठीक है। तो जब भी हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाएंगे तो टेम्परेचर कम होगा, ठीक है। उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव हमेशा ठंड में बर्फ से ढका रहता है, आपको पता है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है, जब भी हम भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण में जाएंगे तो टेम्परेचर कम होगा, ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। इसके अलावा एक पॉइंट और है दोस्तों, जो अक्षांश रेखाएं हैं, ठीक है, इनकी दूरी यदि आप भूमध्य रेखा के पास देखेंगे तो थोड़ी कम रहेगी, और जैसे जैसे आप ध्रुवों के पास जाएंगे तो इनकी बीच की दूरी थोड़ी ज़्यादा रहती है, ठीक है। यदि आप भूमध्य रेखा के आसपास इनकी दूरी देखेंगे, ठीक है, तो इनकी दूरी 110.7 किलोमीटर होती है, ठीक है, भूमध्य रेखा के आसपास। और ध्रुवों के आसपास यदि आप देखेंगे तो 111.3 किलोमीटर होती है इनके बीच की दूरी, ठीक है। सामान्यतः एक सौ दस किलो, एक सौ ग्यारह किलोमीटर होती है, परंतु कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांशों के बीच की दूरी बढ़ती है, घटती है, क्या होती है, ऐसा कभी क्वेश्चन आए तो आपको याद रखना है कि भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी क्या होती है, बढ़ती है, ठीक है।
सामान्यतः आपको ये याद रखना है 111 किलोमीटर लेकिन, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स है दोस्तों। इसके अलावा आपको पता होगा, इससे कर्क रेखा मैंने आपको बताया साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है। तो ये भारत में किन किन राज्यों से होकर गुजरती है, ठीक है। भारत को लगभग दो भागों में विभाजित करती है कर्क रेखा और आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। कौन कौन से राज्य हैं हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, ठीक है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, है ना, और त्रिपुरा है, मिजोरम है, ठीक है, त्रिपुरा, मिजोरम, पश्चिम बंगाल एक छूट गया था, ठीक है। तो ये आठ राज्यों से होकर के कर्क रेखा गुजरती है और हमारे जो भारत है उसको दो भागों में विभाजित करती है, ठीक है। इसके अलावा कभी-कभी इक्वेटर का भी पूछता है, भूमध्य रेखा किन किन महाद्वीपों से होकर गुजरती है, तीन महाद्वीपों से होकर के गुजरती है, ठीक है। पहला क्या है, दक्षिण अमेरिका है, ठीक है, दक्षिणी अमेरिका है। दूसरा क्या है, अफ्रीका है, ठीक है, और तीसरा क्या है, एशिया। ये तीन महाद्वीप से होकर के गुजरती है कौन सी रेखा, भूमध्य रेखा, ठीक है, भूमध्य रेखा या फिर इक्वेटर, ठीक है दोस्तों। तो ये तीन महाद्वीप से होकर के गुजरती है। इसकी कभी-कभी देश भी पूछ लेता है। तो यदि हम दक्षिण अमेरिका की देशों की बात करें, एक बार हम देख लेते हैं कि भूमध्य रेखा किन किन देशों से होकर के गुजरती है ना, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ दक्षिण अमेरिका के देश, है ना, दक्षिण अमेरिका के। तो दक्षिण अमेरिका के तीन देश हैं दोस्तों, और अक्सर दक्षिण अमेरिका के देश ही एग्जाम में पूछता है, ठीक है। तो तीन देश कौन कौन से हैं, एक है इक्वाडोर, ठीक है, इक्वाडोर है एक, ठीक है, एक है कोलंबिया, ठीक है, और एक है ब्राजील, ठीक है। ये तीन देश हैं दोस्तों दक्षिण अमेरिका के जहां से भूमध्य रेखा, ठीक है, या फिर इक्वेटर होकर के गुजरती है, ठीक है। इसके अलावा अगला है अफ्रीका। अफ्रीका के कौन कौन से देश हैं, तो अफ्रीका के लगभग दोस्तों सात देश हैं, है ना, सात देश हैं। एक एक करके हम लाइन से लिख लेते हैं यहाँ था। एक है दोस्तों सो टॉम, ठीक है, ये एक द्वीप है सो टॉम प्रिंसिपी, ठीक है, ये एक द्वीप है, ठीक है, जो कि हमारा अफ्रीका महाद्वीप है, ठीक है, उसके पश्चिम साइड में एक द्वीप है अलग से, सो टॉम प्रिंसिपी, ठीक है, पहला देश या फिर द्वीप ये हो गया, ठीक है। इसके अलावा गैबॉन है, ठीक है, रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है। दो कॉन्गो हैं दोस्तों, एक रिपब्लिक ऑफ, रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो है, ठीक है। इसके अलावा युगांडा है, ठीक है, युगांडा है, केन्या है और सोमालिया है, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा एशिया की यदि हम बात करें, एशिया महाद्वीप की, तो एशिया के भी तीन देश हैं। एक है मालदीव, ठीक है, एक है इंडोनेशिया, मालदीव है, इंडोनेशिया है और एक और देश है किरीवाती, ठीक है दोस्तों। तो इतने देशों से होकर गुजरती है और ख़ासतौर पर एग्जाम में दक्षिण अमेरिका के देश बहुत ज़्यादा पूछे जाता है और एशिया के भी आपको याद रखना है, तीन देश हैं, मालदीव, इंडोनेशिया, किरीबाती, ठीक है। और ये साथ हैं कहाँ के, अफ्रीका महाद्वीप के, ठीक है। तो मैंने कहाँ के बताया, भूमध्य रेखा के, भूमध्य रेखा, ठीक है। भूमध्य रेखा इन देशों से होकर गुजरती है और तीन महाद्वीप से होकर गुजरती है। इसके अलावा कर्क रेखा के आपको याद रखना है कौन कौन से राज्य हैं, ठीक है, हमारे देश के, ठीक है। मैंने आपको बताया आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा, तो ये आपको याद रखना है। तो ये था दोस्तों अक्षांश रेखाओं के बारे में, ठीक है। आज के लिए इतना ही। यदि आपको आज का लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। इसके अलावा हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें।